Hello friends, welcome to my YouTube channel R R M classes. तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं कई महत्वपूर्ण भर्तियों के बारे में। तो पहले हम बात करेंगे LT Grade Bharti मामले के बारे में, इसके बाद करेंगे UP TGT/PGT के बारे में, और फिर बात करेंगे उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती एक अंक बढ़ाने की मांग को लेकर जो ज्ञापन सौंपा गया है उसके बारे में हम बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को करते हैं शुरू। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि फिर लटक सकता है नियुक्ति पत्र वितरण का मामला। तो हम बात करने वाले हैं LT Grade Bharti के बारे में। राजकीय माध्यमिक विद्यालय में प्रवक्ता और एलटी ग्रेड के चयनित लगभग तेरह सौ पंचानवे अभ्यर्थियों को दो साल बाद भी नियुक्ति नहीं मिली है। निकाय चुनाव के कारण यह मामला और लंबा फंसता दिख रहा है। चयनित अभ्यर्थियों ने शीघ्र नियुक्ति पत्र वितरण की मांग की है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से वर्ष दो हज़ार बीस में अलग अलग विषयों में बारह सौ बहत्तर अभ्यर्थियों का सहायक अध्यापक और प्रवक्ता पद के लिए चयन किया गया था। सूची आयोग की तरफ से माध्यमिक शिक्षा निदेशालय को भेज दी गई थी। दो हज़ार अठारह की सहायक अध्यापक यानी एलटी भर्ती परीक्षा की प्रतीक्षा सूची भी जारी की गई थी, जिसमें से एक सौ तेईस अभ्यर्थियों की चयन सूची बाद में जारी की गई। इस तरह से कुल तेरह सौ पंचानवे अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्र का सत्यापन का कार्य निदेशालय की ओर से जुलाई में ही पूरा कर लिया गया था। अब हम बात कर लेते हैं टीजीटी भर्ती के बारे में। तो लिखा है यहाँ कि टीजीटी भर्ती में विसंगतियां दूर करें, यह कोर्ट ने आदेश दिया है। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने सहायक अध्यापक टीजीटी के खाली पदों को भरने को लेकर प्रदेश के माध्यमिक शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव और अपर मुख्य सचिव द्वारा नीतिगत मसले को लेकर विरोधाभासी तथा विसंगति युक्त हलफनामा दाखिल करने पर नाराजगी जताई है। कहा कि न्यायालय कार्रवाई करने से पहले सरकार को विसंगतियां दूर करने का मौका दे रही है। कोर्ट प्रदेश के मुख्य सचिव को सोलह दिसंबर तक उपयुक्त हलफनामा दाखिल करने का निर्देश दिया है। मुख्य सचिव कानून की मंशा के अनुरूप हलफनामा दाखिल करेंगे। यह आदेश न्यायमूर्ति सौमित्र दयाल सिंह ने श्री गांधी इंटर कॉलेज गोरखपुर की प्रबंध समिति की याचिका पर दिया है। माध्यमिक शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव दीपक कुमार और तत्कालीन अपर मुख्य सचिव आराधना शुक्ला के हलफनामे की विसंगतियां पर कोर्ट ने कहा कि अधिकारियों की कार्यवाही अनिश्चितता को बढ़ावा देने वाली है। मुख्य सचिव को सुप्रीम कोर्ट के संजय सिंह केस के फैसले के अनुसार नीति निर्धारण करने का आदेश दिया है। कोर्ट ने कहा कि कई आदेश जारी किए अनुपालन में शीर्ष अधिकारियों के हलफनामे विरोधाभासी और तारतम्यता विहीन है। गोरखपुर के जिला विद्यालय निरीक्षक के खिलाफ की गई अनुशासनात्मक कार्रवाई पर आश्चर्य व्यक्त किया। मुख्य स्थायी अधिवक्ता ने कुछ स्पष्टीकरण के साथ प्रमुख सचिव माध्यमिक शिक्षा दीपक कुमार का हलफनामा दाखिल किया। सहायक अध्यापक के खाली पदों पर सेवानिवृत्त अध्यापकों को अस्थायी नियुक्ति किए जाने की नीति की जानकारी दी गई है। अपर महाधिवक्ता से स्पष्ट तौर पर पूछने पर वह भी सहायक अध्यापक की भर्ती की कोई समय सीमा बताने में असमर्थता प्रकट की। हलफनामे विसंगतियों से भरे और विरोधाभासी है, जो खाली पदों को भरने पर संदेह पैदा करते हैं। तो शीर्ष अधिकारियों के विरोधाभासी हलफनामे पर कोर्ट ने नाराजगी जताई है और 16 दिसंबर तक हलफनामा दाखिल करने का निर्देश दिया है। तो अब हम उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती मामले के बारे में भी जान लेते हैं। लिखा है कि गलत प्रश्न के अंक का लाभ सभी को देने की मांग। तो परिषदीय विद्यालय में उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती प्रक्रिया की परीक्षा में गलत पूछे गए प्रश्न के उत्तर के एवज में अभ्यर्थियों ने सभी अभ्यर्थियों को अंक का लाभ देने की मांग की है। इस संबंध में अभ्यर्थियों ने महानिदेशक स्कूल शिक्षा को ज्ञापन सौंपा है। अभ्यर्थी राम कुमार सिंह, महेश प्रसाद, नवीन कुमार व अन्य के अनुसार मामले में न्यायालय ने भी प्रश्न संख्या 143 के सभी विकल्पों को गलत माना है। साथ ही अभ्यर्थियों को इसके अंक देने के लिए कहा गया है। इसके बावजूद चर्चा है कि इसका लाभ सिर्फ उन्हीं अभ्यर्थियों को दिया जाएगा जो उच्च न्यायालय में याची थे। ऐसा होगा तो अन्य अभ्यर्थियों के साथ ये अन्याय होगा। मांग की है कि प्रश्न के मूल्यांकन में समानता बरती जाए। तो ये आज की लेटेस्ट अपडेट थी जो हमने आपको बता दी है। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए आप हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you.